ला नमस्ते सम्पूर्ण साथियोरुमा या आवले स्वागत छो आजवको क्लास मा आए राजवको आम्रों प्रिशेस QAD क्लास मा चाहिं आमी थोड़े यहार्शंगर डिस्कॉस्चन गर्शो जुन क्वेस्थन अवर यहारले जुन परिक्सा दिनू गर्शो एदा शुरू गर्शो मेदा ओके कोमन कोल्ड को काउजेटिव एजेन के क्यो क्वेस्थन नायम की राएको छा वनुत्ता साथियरुमान कोल्ड गर्वने वाइरस को नायम की राएको छा एको छा कोमन कोल्ड को मोस्ट कोमन काउजेटिव एजेन्ट कुंड एको सा वने यहारले सोधियो वने राइनो भाइरस लगाउन बुला एको मन कोल्ड गर्वने हो राइनो भाइरस हैता कोमन कोल्ड गर्वने मोस्ट कोमन वर्याणी जा वनेको की होता राइनो भाइरस राएको छा एको छा एको छा कोमेंट गर्व जवाब दिनु छा हैता है एचाई भी एड शुरोग गर्वने वाइरस को नाम की राइको छा रियल्साओ जी रेट्रो वाइरस लेकनु बाद छा अरु अर्चा थी वनुस्त ये उन्छा तुनिल कुमार यादव जी रेट्रो वाइरस ओके तुरिय चोधरी जी रेट्रो वाइरस लेकनु बाद छा वेल्लांड रेट्रो वाइरस है एचाई भी एड्स गर्वने वाइरस को नाम रेट्रो वाइरस रहेको छा है एक छा एसे गरी एक्यूट कोराईजा वनेड़ कुन रोग लाए चिनिन्छा वने कोमन कोल्ड लाए एक्यूट कोराईजा पनी भनी भनी छा एदा पोमन कोल्ड लाय औरको नाम के बनेड़ा चिनिन्छा बने एक्यूट कोराईजा पनी बन छाए एक्यूट कोराईजा एसे गारी औरको आउ 3C disease बनेड़ा कुन रोग लाई बनीन्छा 3C disease कम्निकेबल मा कुन एस्तो डीजीज रहेको छा तेलाए 3C disease बनींचा बने मिजग सिलाए बनींचा 3C disease बनेगो कौफ कॉराईजा एन्द कन्जंक्टिवाइटीस 3C बनेगो यह उगा एदा 3C बनेगो कौफ कॉराईजारा चन्जेक्टिवाइटीस थिरिसी को पुरा नाम की हो था कफ कोराईजा रा कंजेक्टिव आइटिस थिरिसी डीजीज बने रा मीजल स्रोग लाइची निन छाए था बुझनू भयो किलेर छा साथेरू केसे गरी प्याथो गोनोमिक प्याथो गोनोमिक फीचर सब मीजल मीजल को कुण एस्तो फीचर हो जेल लाइट प्याथो गोनोमिक फीचर बनीं छा बनूसका कुण एस्तो फीचर हो जुन आमी एर ने विद्दी का यो रोग लागेको छा बनेरा बनना सक्षों पैथोगोनोमिक फीचर भने को तेस्टो फीचर हो के हुँँछा कमेंट करनूँश कलाम जी कौपलिक एस्पोर्ट लेखनू भाचा फ़रू अरुशाथी भनुश्था के हुँँछा यहारू बाट जबाब आऊशे ता सुरिया चोदरिजी कौपलिक एस्पोर्ट विजे ता जी ठीक्सा सब बैस जन्हासाथी अरु कमेंट गरों एए पैथोगोनोमिक फीचर अफ मिजास भने को कापलिक एस्पोर्ट हो कपलिक एस्पोर्ट कुण ठाउमा देखिने गरता छा लोयर, सेकेंड, मोलार सेकेंड, मोलार मा चाएं लोयर तलो भाग में चाएं हैं जुन लोयर सेकेंड, मोलार में देखा पर्णे गरता छा है दा हैं ब्लीव कोलार को चाहें उन्हा ब्लू कॉलर को मीजल्स को पैथोगोने में फीचर हो यो कॉपलिक एस्पोर्ट इसे गारी और को आओ अलिक यो में पैदो हो यो फोर्ट कौफ एकदम डाम रुवाई दा कौफ लेखनु भाज़ा एक जाना साथी ले साथी रियले शोलोजी ले ठीकछा एक रेश्पेट्रीश स्प्टम को मस्ट कमन सिंप्टम्स बने को पनेस्तो साइन स्प्टम रेश्पेट्रीश सिंप्टम माँ जाई सतो बंद्र कोमन हुंच बने कख हुंच औरको Most Common Symptoms of Cardiovascular Disease Cardiovascular System को disease लागयो बने समय बन्दा Common देखा परने फीचर कुनो बन्नो जैदा नागेंदर जी Chest Pain लेखनू बाचा कलाम जी Chest Pain रमेश कुमार ओली जी Chest Pain लेखनू बाचा सुनिल कुमार यादव Chest Pain मनिला जी Chest Pain लेखनू बाचा है ओके Chest Pain आर्ती जी Chest Pain लेखनू बाचा एकदम राम लो ठिक्सा है ता Chest Pain Cardiovascular को Most Common Symptoms वने को Chest Pain एता एसे गारी Hospital Acquired Infection लाई कुन Infection बारींचा Hospital Acquired Infection अस्पताल बाट अक्वाइड वाएको Infection लाई अस्पताल बाट सरेको Infection लाई कुन Infection बारींचा अनुस्ता नोजो कुमियल Infection नोजो कुमियल Infection एता Hospital Acquired Infection लाई नोजो कुमियल Infection बारींचा नोजो कुमियल Infection इस एक्वाइड इन्फेक्शन फ्राम अहेता Option A मारा हैको छा Droplet Option B मारा हैको छा EGCN Option C मारा हैको छा Droplet Nucleae Option D मारा हैको छा Hospital ला एसको correct tensor क्यों छा Comment गरो महिता Which one is correct tensor? Comment गरूस्ता तुनिल कुमार यादब जी D लेखनू बाचा निशू जी D लेखनू बाचा ओके सुरिया चोधरी जी C लेखनू बाचा रियल साउच जी पनी C लेखनू बाचा सपई जना साथी अरू बनू जे क्यों छा हो जो कोम्यार इन्फेक्शन इजा इन्फेक्शन एक्वाइड फ्रम कलाम जी D लेखनू बाचा बिजेता जीले C लेखनू बाचा आर्ती जीले D लेखनू बाचा ओके तैरनु जए यो क्वेशन माली कंफिलिक्ट भाई आर्ती जना साथी अरले C लेखनू भाचा अरू साथी अरले D पनी लेखनू भाखो छा ये ये येसको सही जवाब भनेको D उन्छा इता तैरनु जए यहां क्ये भनेको छा नोजो कोमियल इन्फेक्शन इजा इन्फेक्शन एक्वाईड फ्रम नोजो कोमियल इन्फेक्शन क्ये बाट एक्वाईड हुँँछा ता होस्पिटल बाट ना हुँँछा कि ना में नो जो कम्यल बनेको तउसपितल बाट एक कोईडवा एक इंफरेक्षन हो A यो रूड घरीना स्वदेक उच द्रापलेट इंफरेक्षन, थेफिधीचीन बाट की ड्रापलेट निकली आय बाट यो भनेको छ नोजो कोमियल इंफेक्शन कहा बाट एक वाइड हुँँच तो हस्पीटल बाट उँँच तेहीं बाट एको सही जवाब भनेको D हुँच धेरे दिमाग लगाउनु भाएन यो कोईशन मा धेरे दिमाग लगाउनु उँच मने रूट तरफ दिमाग जान छ या इंफेक्शन भनेको छ नोजो कोमियल इंफेक्शन रिलेटेर खुडा आचा तर नोजो कोमियल इंफेक्शन कहा बाट एकोईड हुँच तो हस्पीटल बाट उँच अएना बुजन वहसात यहरू किलियर छा किलियर गवाई कॉंचेप्ट अलोग नोजो कोमियल इंफेक्शन इज एकोईड इंफेक्शन फ्रॉम मतलग नोजो कोमियल इंफेक्शन के बाट एकोईड हुँच उने इंफेक्शन हो नोजो कोमियल वनेको के बाट एकोईड हुँच उने इंफेक्शन हो तो हस्पीटल बाट एकोईड हुँच उने इंफेक्शन वहनी हस्पीटल बाट उने इंफेक्शन होनी नोजो कोमियल इंफेक्शन यहां तो रूट को कुड़ा गड़ेको चाहिए ना निकुन रूट बाट यो infection transmit हुँँछ अथवा सर्च यो कुड़ा तो यहां गड़ेको चाहिए ना नोजो कोमियल इंफेक्षन वनेको के बाट एक्वाइड हुने इंफेक्षन वनेको वस्पिटल बाट एक्वाइड हुने इंफेक्षन हो तेहे भारा हस्पिटल एक्वाइड इंफेक्षन इस नोजो कोमियल इंफेक्षन यह तो यह स्पेसल इपिटम लोजी कोई टार्म भयो नोजो कोमियाल तर नोजो कोमियाल लाई के ले जना होचा दो होस्पीटल एक वाइड इन्फेक्शन ले जना होचा नी तेहीं बारा है दा अब बुझनु भयो यसते समान्य कुड़ा आरुमा मिस्टेक गर छाई कोईशन पनी आको होँचा योग यसतो कोईशन आडू केशा साथी आडू बुझनु भयो कंसेप्ट किलियर छाब हलो गुझी ओके इसे गारी इजिस यान इसे अचा था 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 था人 चर्चंम alcohol बीजिस यान था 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 ठीक्षा और कोचा इनफेक्शन अफ सर्जिकल उंड इज और इग्जाम्पल्स अफ है ता जो क्वेशन भायो option A. EGCN-Induced nozocomial तेसे गरी जोनोटिक इनफेक्शन option D माच आइट्रोजेनिक इन्फेक्शन ला क्या उंचा भनुस्ता which one is correct answer ला comment गरो मैधा infection of surgical would जा examples of physician-induced nozocomial तेसे गरी genotik, आइट्रोजेनिक रमेश ओली जी, सुनिल जी लेखनु आछा B, राम कुमारी जी B लेखनु आछा ठीक्सा ठीक्सा है ता, एसको सवी जवाब हने को बीने मुझाए सर्जिकल उंड इन्फेक्शन उन्मु भने को के होता, नोजो कोमियल इन्फेक्शन हो, हो स्पीटल भाटा एक वाइड भाए, को इन्फेक्शन लाइजना हो जाई ता, एक्सा है अरको साथ, इस विच इस ट्रास्मिटेड रूम वर्टीब्रेट अन्मॉल्स तो मैं लख्ये उंचा इसको करेक्ट एंसर भन्नुष, है डिजीज विच इस ट्रास्मिटेड फ्रूम वर्टीब्रेट अन्मॉल्स तो मैं जनावर बात मानिसमा रोग सर्नु लाइक्ये भनिन्छ, है कमेंट गरो दो, एंथ्रोपुजनोसिस रमेश ओली जी, एंथ्रोपुजनोसिस एंथ्रोजोती पास बांजी, एंथ्रोपुजनोसिस ठीक साई कि एंथ्रोपुजनोसिस ठीक साई कि एंथ्रोपुजनोसिस दीक साई कि एंथ्रोपुजनोसिस एंथ्रोपुजनोसिस अरको नेक्स्ट आउनुस नेक्स्ट क्विस्टन माँच ब्लाक वाटर फीवर वनेडा कुन डिजीज लाई चिनीच ब्लाक वाटर फीवर वनेडा कुन ड्रोग लाई चिनीच ब्लाक वाटर फीवर वनेडा कुन ड्रोग लाई चिनीच ब्लाक वाटर फीवर वनेडा कुन ड प्लाजमोडियम फ्याल्सी पेराम लाए बाचाई तर प्लाजमोडियम फ्याल्सी पेराम बाट जुन संक्रमन उन्छा तर लाए ब्लाक वाटर फीवर बनी चाई एक साव और को साव मेनी टाइप ऑफ डावलू बीसी डावलू बीसी कती परकार को हुन्छा वनुस्ता अव्मेनी टाइप साव डावलू बीसी वाइट ब्लाट चेल कती परकार को हुन्छा दुई परकार को मनीला जी दुई परकार को ए रंजीता जी लेकनु बाट साव दुई टाइप सको ठीक साव दियर आ़ टू टाइपस ऑफ डावलू बीसी वाइट ब्लाट सेल यहुता हुन्छा ग्रैनूलो साइट्स और अर्णो हुन्ट अग्रानूलोसाइट यह था डबलू बीसी दुई परकार को उन्छा ग्रानूलोसाइट रो ए ग्रानूलोसाइट पनी तीन परकार को उन्छा यसको फर्मुला हो यान बी-ई यान बी-ई वनेको न्यूट्रोफिल यसे गारी बैसोफिल और इसीनोफिल तीन परकार को उन्छा ये ता ग्रानूलोसाइट ग्रानूलोसाइट बनाले ग्रानूल्स आकार को ये स्ट्रक्चर तेसमा पाइन छा चला है अमी ग्रानूलोसाइट मा राक्षो ए यह सको फर्मुलाँ आशा यान, V, Neutrophil, Vasophil, Isnophil यह ग्रेनुलोसाइट को फर्मुलाँ हम यहाल, दुटैब्स को हुंचा यहटा हुंचा Monoocyte, Monoocyte, रहको हुंचा LeMPocyte, Monocyte र LeMPocyte, थीक साप ये ग्र्यानुलोसाइट दीपरकार कुँँचा, मोनोसाइट रा लिम्फोसाइट अरको शाँ लार्जस डबलुबीसी सब वन्दा ठूलो डबलुबीसी कुणड़ा ये को सब डबलुबीसी मा साइज मा सब वन्दा ठूलो कुणड़ा दो मोनोसाइट हुँचा, ये, मोनोसाइट, रायस्मलेस्ट डबलुबीसी लिम्फोसाइट हुँचा येसे गारी मोस्ट नुमेरियास, मोस्ट नुमेरियास डबलुबीसी, न्यूट्रोफिल्ड है को शाँ संख्याक को धार्मा एर्दाकेडि सब बंदा बढ़ियो, 40-75% ये हुँचा, न्यूट्रोफिल ले हुँचा ये बाड़ा मोस्ट नुमेरियास, न्यूट्रोफिल हुँचा, सब बंदा थुलो लार्जेस्ट वान, एको मोनोसाइट हुँचा लगभग यो अठारा माइक्रोन जत्ती को हुँचा इता, अठारा माइक्रोन ये बाड़ा सब बंदा थुलो लार्जेस्ट वान, एको मोनोसाइट हुँचा WBC द्विपरकार को हुँचा, ग्र्यानुलोसाइट रो ए ग्र्यानुलोसाइट, ग्र्यानुलोसाइट पनी तीन परकार को हुँचा नुट्रोफिल, डासोफिल र इसिनोफिल यान बी ई अरकोछ ये ग्र्यानुलोसाइट पनी द्वी परकार को हुँँछ मोनोसाइट र लिम्फोसाइट अब यो पांच उटाम मद्ये पहिला द्वी परकार को लगाऊनू अला ड्वी बीसी द्वी छैना बने 5 लगाऊनो सकनोँछ ये आरले किना बने तीन रड़ द्वी पहिला द्वी छैना बने 5 ड्वी बीसी मां सबंदा लार्जेस्ट मोनोसाइट हो सबंदा smallest ब्ल्पोसाइट उरमस्ट नुंमेरियस बने को निूट्रोफिल हुँछ पर्कार को उन्षा अब हंतोि में मुखें, बलड़ सेल को थी परकार को न्ह Nove को टाइप को थी अबलड न्ह二 प्ल स्पले ट्रा प्लेटेलेट्स RBC, WBC रब प्लेटेलेट्स RBC लाई medical name इरिथ्रोसाइट वनिंच WBC लाई leukosाइट वनिंच रब प्लेटेलेट्स लाई thrombosाइट वनिंच इन परकार जुन उन्चाओ तेसमा RBC, red blood cell लाई, इरिथ्रोसाइट WBC लाई leukosाइट, leuko वनिंच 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 प्लेटेलेट्स लाई चाहिन त्रोंगोसाइट वनिंच यह लेगे गर्छाथा, nutrition nutrition और O2 supply चल हरुमा गरने काम गर्छा RBC ले WBC लेके गर्छाथा, defense mechanism मा काम गर्छा defense मा आई त्रोंगोसाइट्स ले blood clotting मा काम गर्छा, यह blood clotting गर्णे काम गर्छा RBC को मुख्ये काम चाहिन के हुन्छा त्यल्ले पोशन दिन चाशेल हरुलाई कासरी त्यल्ले पोशन दिने जुन काम गर्छा oxygen, RBC अंतरगत मा जुन हेमोगलोबीन हुन्छा त्यल्ले पर्टेक सेल्चमों oxygen प्रियावने काम गर्छा WBC लेके गर्छा, रोग संगल लडने समता परदान गर्छा रब प्लेटेलेट्स को काम हुन्छा, blood like clotting गर्णे जमाउने यहता अब यह तीन ओडामा सब वन्दा largest वनेको कुनो WBC हो largest WBC हुन्छा है, सब वन्दा largest वनेको WBC हो किक्सा, सब वन्दा smallest वनेको यह हुन्छा, प्लेटेलेट्स रो, most numerious यह हुन्छा, RBC, most numerious संखिया मास सब वन्दा पगड़ी वनेको RBC हो, किना वने कती पर्सेंट हुन्छा? यह 44%, रो, युभई मिला हारा चाहिक कती हुन्छा, तब 1% हुन्छा संखिया को यह धार मास सब वन्दा वड़ी वन्दा वाडी, RBC हुन्छा RBC 44%, 45% मा, रएक पर्सेंट मा, WBC, प्लेटेलेट्स हुन्छा, एक सब? झाल झाल झाल